पूरियर जंग पहला उद्देश यह है कि अब तक पांच बार इला पंचायद के चुना हो चुके हैं 95 से ले करके 2015 तक प्रचित्र में जब हम लोग निकलते हैं तो सम्मानित मद्दाता यह कहते हैं कि आतक इतने प्रतनी जीत करके गए जीतने के बाद उनसे मुलाकात नहीं होती है और मेरा पर्थम यह उद्देश होगा कि हम जीतने के बाद अपने सम्मानित मद्दाताओं की बीच में बराबर बना रहे हैं बराबर बने रहने के कारण हमारा उनका संभन बना रहेगा और उनके दुख और दर्द को हम तब समझ पाएंगे और समझने के बाद उनकी समस् आसानी से हम कर लेंगे आपके विशे में सर पता चला है कि 2000 लेकर के 2005 से लेकर के 2021 पहुंचा अभी तक यह एक लंबा कारेखाल आपने राजनीत को दिया है एक लंबी पारी आपने राजनीत में निभाई है इस अन्भो को किस तरीके से चुनाओं में आप यूज कर रहा है ज अब जद 2005 में लड़े तो 2005 में मेरा कुछ अच्छा हुआ इस समय अब बीच के जो बीच का समय रहा उसमें परिवार को चलाने के लिए विद्याला का मैंने अस्थापना किया निर्मार किया आज अपने विच स्टाप के साथ लेकर के विद्याला को चलाते रहे और उसी मे छेत्र की जो समस्याएं रही जैसे जाना समस्या का निवान करना उसमें भी हम साथ देते रहे उनलों का और विद्याला भी चलाते रहे अब इस समय चुनाव लड़ रहे हैं तो अपने अनुकून हुआ है अब इस समय हम जो भी वादा करेंगे इस वरे किरिपा से अपने वोड़ों के पास तो आदा हम पूरा कर देंगे अंतिम तोर पर सरकुछ जंता को आप अपील करना चाहेंगे अपने वोड़ों के लिए हम उनसे अपील करेंगे कि वे पाच गिला पंचायत 95 से लेकर 2015 तक 2020 तक पाच गिला पंचायत प्रत्यासी सदस्कोवत देख चुके ह उसके बाद हम उनसे वादा करेंगे कि हर 15 दिन एक महिना के बाद हमारी उनकी मूलाकात होगी और सरकार द्वारा चलाई हुई गितनी योजनाय होंगी उसको हम उनके पटल पे रखेंगे और उसकार को करेंगे धन्वासर यह रहा हमारे साथ किके निसासर जो कहीं न कहीं राधनीत में यह आते हैं तो एक बहतर छवी के साथ वुपस्तित होंगे और जिला की जो भी योजनाय है उसको सकरात्मों प्रुक से लागू करने का मिरा सकते हैं चैनल के माध्यन से मैं चाहूंगा कि यह अपन में मन्जिल में कावियाब हो सकते हैं बंद बाद में